हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में मैं एक इंपॉर्टेंट चीज़ आप लोग के लिए लेकर आया हूँ जो कि UPSC एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़रूरी है, वो है mapping, right. Mapping practice. Mapping practice आपको पता है UPSC में प्रीलिम्स में दो क्वेश्चन एटलीस्ट आती है हर साल, हर साल दो क्वेश्चन आते हैं। और साथ ही साथ जब आप मेंस का एग्जाम लिख रहे होते हैं तभी भी मैप बनाना अच्छा माना जाता है। मैप अगर आप क्रिएट कर दे रहे हैं, आपको मैप का आइडिया है आईआर में और जियोग्राफी में, राइट, और भी जहाँ पे भी आप बना सकते हैं जहाँ पे स्कोप हो तो अच्छा माना जाता है। मैप जो है प्रैक्टिस वो हमको डेली बेसिस पे करनी पड़ेगी, तभी हम मैप में अच्छा कर पाएंगे, राइट। डेली बेसिस प्रैक्टिस करने के लिए आपको क्या करना है कि जो न्यूज़पेपर में जो भी लोकेशन आते हैं वो लोकेशन आपको आपके दिमाग में बैठी होनी चाहिए, और उसके लिए आपको तुरंत मैप खोलना है या गूगल खोल के देखना है कि वो चीज़ कहाँ पे है। तो आज हम जो देखने वाले हैं वो आ, हम देखेंगे कि आइलैंड जो है इंडिया के पास वाले, वो आइलैंड देखेंगे कि कहाँ कहाँ पे है, राइट। और सिर्फ देखेंगे नहीं उनकी लोकेशन, हम एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे, एनालिसिस की जैसे UPSC prelims में पूछता है एग्जाम में, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये है रहा इंडिया। इंडिया के बाद सब जो सबसे नीचे सदर्न में श्रीलंका है, श्रीलंका के बाद आता है मालदीव्स, आपको पता है श्रीलंका मालदीव्स, ठीक। मालदीव्स के जस्ट नीचे है deigo gracia, ये आइलैंड, ये है यूएस यूके पे इसका अधिकार है, मालदीव के जस्ट नीचे। फिर और नीचे आएंगे तो ये जो है ये मॉरिशस है, ये है रियूनियन आइलैंड सबसे नीचे, ठीक। लेफ्ट में आप जाएंगे तो मडगास्कर है, इस पूरे आइलैंड को मडगास्कर बोलते हैं। मडगास्कर के ऊपर जो है ये छोटे छोटे हैं, ये ये जो है seychelles हैं, seychelles, ठीक। तो ये मेन आपको याद रखना है। यहाँ से स्टार्ट करके श्रीलंका से, श्रीलंका के बाद मालदीव्स, मालदीव्स के बाद डिएगो ग्रेशियो, deigo gracia के बाद आ, कौन सा हो गया ये मॉरिशस, मॉरिशस के नीचे रियूनियन आइलैंड, और ये ऊपर हो गया seychelles, और ये जो इधर है ये मडगास्कर है, ठीक है। ये हमने एक सिंपल वे में देख लिया। अब दूसरा वे क्या है इसको देखने का, इसको हमने कौन सा स्टाइल में देखा कि जब हम नीचे जा रहे हैं, है ना, डायरेक्शन हमारा क्या है डाउनवर्ड्स, इंडिया से सदर्न डायरेक्शन। नदर्न डायरेक्शन अगर आप देखेंगे तो सबसे ऊपर उल्टा हो जाएगा, सबसे पहले रियूनियन पड़ेगा, ठीक, फिर ये पड़ेगा मॉरिशस, उसके बाद इधर हो जाएगा seychelles, ठीक, इधर हो जाएगा deigo gracia, फिर मालदीव्स, फिर उसके बाद श्रीलंका। तो ये ऊपर वाली डायरेक्शन में हो गया दूसरा तरीका। उसके बाद नेक्स्ट जो तरीका है, नेक्स्ट तरीका आपको जो पढ़ना है वो है क्या, नेक्स्ट स्टाइल जो होने वाला है वो होगा clockwise and anti clockwise direction. Clockwise क्या हो गया ये, ठीक है, ये क्लॉक, क्लॉक ऐसे घूमती है। तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में तो ऐसे ज़्यादा कुछ क्लॉकवाइज नहीं, फिर भी अगर हम देखें तो, अ, अ, मोस्टली ये ऊपर से नीचे वाला डायरेक्शन ही आएगा, है ना, ऊपर से नीचे, ये कि श्रीलंका हो गया, फिर, अ, उसके बाद, अ, ये मालदीव्स हो गया, यही वाला डायरेक्शन रहेगा। हाँ, अब ज़्यादा करीब इंडिया के अरेबियन सी में, अरेबियन सी ये हो गया, अरेबियन सी, ये बे ऑफ बंगाल, ठीक है। तो ज़्यादातर किस साइड है, अरेबियन सी में है, देखिए अरेबियन में, बे ऑफ बंगाल में नहीं है, अरेबियन सी, और ये इंडियन ओशन वाला रीजन है, इंडियन ओशन। तो आइलैंड कहाँ है, इंडियन ओशन में, ठीक। अब ये जो मडगास्कर है ये अफ्रीका का पार्ट है, ये आप याद रखिएगा, अफ्रीका का। इसमें, इसमें फिर कोई बेस कहाँ पे है, अ, navy base, naval base, military base, जो भी बेस है वो बात की इंफॉर्मेशन है, लेकिन बस अभी Mapping Series में ये देखना है आपको कि कौन सा कंट्री, कौन सा आइलैंड कहाँ पे आ रहा है, है ना। इसके अलावा कोई दूसरा आइलैंड न्यूज़ में अगर होगा तो उसकी लोकेशन आप देख लीजिएगा। तो अगर पूछ लिया जाए तो मुझे लगता है, अच्छा अब एक तरीका ये भी हो सकता है कि आपको डायरेक्ट ना पूछ के ये पूछ लेगा कि दिल्ली, दिल्ली अगर यहाँ है तो दिल्ली से सबसे पास कौन सा पड़ेगा, तो ऑब्वियसली श्रीलंका पड़ेगा। तीन ऑप्शन अगर दिया हो, दिल्ली से अगर आपको दिया हो कि एक seychelles है, दूसरा, अ, मॉरिशस है और तीसरा, अ, ये है रियूनियन आइलैंड, तो कौन सा पास पड़ेगा दिल्ली से, तो आपको पता होना चाहिए कि दिल्ली से सबसे पास seychelles पड़ेगा, राइट, seychelles होगा, ये पूछा जा सकता है, है ना। दूसरा अगर तरीका श्रीलंका से पूछा जा सकता है कि श्रीलंका के पास कौन सा है, तो बात इंडिया और श्रीलंका में सेम ही हो जाएगी, है ना। मालदीव्स के सबसे पास ऑप्शन पूछा जा सकता है कि मालदीव से श्रीलंका पास है कि, अ, ये deigo gracia पास है कि seychelles पास है, तो हम बता सकते हैं, हमको लोकेशन अगर पता है तो। तो इस तरीके के क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। तो I hope ये आपका वीडियो से क्लियर है कि कौन सा अ, लोकेशन कहाँ पे है। इसके अलावा मैं दूसरे कंट्रीज़ का भी लोकेशन बताऊंगा और कैसे कौन-कौन से उसके पास वाटर बॉडीज़ हैं, क्या है। अभी यहाँ पे ऐसी कोई खास वाटर बॉडीज़ नहीं है, इंडियन ओशन में ही सब है, इसलिए हम उसको डिस्कस नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो इस वीडियो को एंड करते हैं। पसंद आया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कोई भी डाउट हो कमेंट करके बताइए। और देखिए मेरे पास अभी कोई ऐसा फैंसी, अ, डिजिटल बोर्ड वगैरह नहीं है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि आप लोग के लिए अच्छे से अच्छा कंटेंट UPSC और दूसरे स्टेट एग्जाम में जो हेल्प करे वो लेकर आऊँ। तो ज़रूर आप इसको, हम्म, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आप बेनिफिट आपको इससे ज़रूर मिलेगा, ये मेरी गारंटी है। Thank you very much.